Hello everybody, welcome to Mystic World eleven eleven. ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए आज क्या है। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो, देखते हैं कि आज आपके पार्टनर कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। सो, हमारे पास है eight of cups, King of Swords, the World. Okay, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस, कुछ लोगों का long distance. Okay, we have King of Wands, Six of Wands, Five of Pentacles and Death. Bottom पर है हमारे पास टेन ऑफ वॉन्ड्स। ओके, बड़ी स्पेसिफिक मैसेजेस आ रहे हैं। I feel के रीसेंट पास्ट में आपने इस कनेक्शन को बहुत ज़्यादा एनालाइज किया है, मतलब अपने पर्सन के बिहेवियर को बहुत ज़्यादा देखा है, आपने उन्हें बड़ा प्यार भी दिया, फिर एक पॉइंट पर आपने अब ये सोचा कि शायद अब आप इनके साथ नहीं रहेंगे। तो बड़ी स्पेसिफिक सिचुएशन लग रही है, लाइक आप से वो बहुत ज़्यादा डिटैच रहे और आपने उस सारे समय में अपने आप को आ, आप कह लें कि प्रिपेयर करना शुरू कर दिया कि आप इस कनेक्शन में नहीं रहेंगे। तो अब वो ठीक होकर वापस आपके पास आ रहे हैं और आप ये डिसाइड कर रहे हैं कि अब मुझे इस कनेक्शन में नहीं रहना है, क्योंकि जब आप इस कनेक्शन पर वर्क करना चाह रहे थे, आप अच्छे थे, हर चीज़ करने के लिए रेडी थे, उस वक्त आपके पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा कोल्ड बिहेवियर दिया, आपसे डिटैच रहे, इमोशनली अवेलेबल नहीं थे आपके लिए, आपको बहुत हर्ट किया। सो, मुझे ऐसा लगता है कि अब वो वापस तो आ रहे हैं, बट शायद अब बहुत देर हो चुकी है, या आप धीरे धीरे ख़ुद को प्रिपेयर कर रहे हैं कि आप उनके साथ नहीं रहेंगे। With this Five of Pentacles, death energy, moon energy, I really feel कि आप जैसे उनके साथ अब नहीं रहना चाह रहे हैं। सो, यहाँ पर पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रॉन्ग है, एरीज, सेजिटेरियस, एक्वेरियस, लीब्रा, ये स्टार साइंस यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों में बहुत ज़्यादा इमोशनल डिस्टेंस रहा है रिसेंटली या रिसेंट पास्ट में, और उस फेज़ से निकल कर अब आप लोग एक नए फेज़ में एंटर हो रहे हैं। एंड I really feel कि आपके पर्सन ने कुछ अचीव किया है, आ, किसी गोल पर <clears throat> उनकी पूरी अटेंशन थी या किसी बात पर, किसी चीज़ पर, और वो चीज़ में उनको सक्सेस मिल रही है, तो अब वो वापस आ रहे हैं। एंड you feel कि ये कितनी सेल्फिश इनका बिहेवियर है कि जब उनका अपना मूड अच्छा हुआ तो वो आए, जब उनका अपना मूड अच्छा ना हुआ तो उन्होंने बिल्कुल आपको अटेंशन ना दी, बिल्कुल आपको वक्त ना दिया। सो बेसिकली you feel के बहुत ज़्यादा आपने पहचान लिया है उन्हें कि वो कितने सेल्फिश इंसान हैं। बेसिकली तो सेल्फिश एनर्जी यहाँ पर मैं पिक कर रही हूँ विद these two cards. बड़ी एरोगेंस नज़र आ रही है, प्राइड नज़र आ रही है, ईगो भी नज़र आ रही है।
और ऐसा लग रहा है कि जो इंसान बस जिसने अपने लिए जीना है, और अपने लिए भी क्या जीना है, ऐसे नहीं कि अपना ख्याल रखना है या अपना अच्छा बुरा पता है, ऐसे नहीं, बस अपने मूड के हिसाब से जीना है। बस दिल किया है तो कुछ करना है, दिल नहीं करा तो नहीं करना है, कर्टसी नहीं रखनी है, अगले का दिल नहीं रखना है, ये नहीं सोचना है कि उसका क्या इस वक्त मूड होगा, मुझे उसको टाइम देना चाहिए, ये वाली चीज़ नहीं है नज़र आ रही फ़िलहाल। सो I feel कि यही चीज़ें हैं जिन्होंने आपको ये सोचने पे मजबूर किया है कि आप उनके साथ अब नहीं रहना चाहते हैं। उन्होंने आपने टाइम के साथ उनको बहुत नोटिस किया है और आपके दिल पे बड़ा बोझ है इस बात का, एंड you feel कि मैं शायद इस दफ़ा मैं कुछ भी कहे बिना उसकी ज़िंदगी से चला जाऊं या चली जाऊं, इस तरह आपने सोचा है। सो I feel कि कहीं ना कहीं डीप डाउन आपके पर्सन को शायद ये बात महसूस होगी कि आप धीरे धीरे उनसे दूर हो रहे हैं, अब आप उनसे डिटैच हो रहे हैं, उनको ये चीज़ रियलाइज़ होगी। बट I really feel के ये वो इंसान है कि जिनको बहुत देर से चीज़ों की रियलाइजेशन होती है। जब आप उनको छोड़कर चले भी जाएंगे उस वक्त वो बहुत अकड़ेंगे और कहेंगे कि ठीक है ठीक है जाओ, जाना है तो, और फिर काफ़ी टाइम गुजरने के बाद उनको ये रियलाइजेशन होगी कि उन्होंने बहुत गलत किया, उनकी तरफ से मिस्टेक थी, उन्हें फिर आपकी याद आएगी, वो तड़पेंगे आपके लिए, बहुत लेट होगा ये सब कुछ। Super specific messages. सो कुछ लोगों के लिए ये सिचुएशन है, और अगर आप स्टे करना चाहते हैं इस कनेक्शन में तो ऑब्वियसली ये इंसान आपके साथ ठीक तो हो जाएंगे, इनका मूड भी हर चीज़, बट I do feel के हर कुछ टाइम के बाद ये चीज़ होती रहती है आपको रियलाइज़ कि ये इंसान सेल्फिश बिहेव करते हैं। सो, ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.